जय श्री राधा कृष्ण भगवान जी की, जय श्री गौरी शंकर भगवान जी की, जय सोमवार व्रत की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सोमवार व्रत से संबंधित बड़ी विशेष जानकारी देने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल श्रावण मास का पावन समय चल रहा है और श्रावण मास में सोमवार के व्रत तो लगभग सभी महिलाएं रखती हैं, पुरुष रखते हैं, क्योंकि श्रावण मास में सोमवार के व्रत रखने मात्र से भगवान शिव की अनंत कृपा मिलती है, मनोकामनाएं पूरी होती हैं, दुख दूर होते हैं, मन की इच्छा पूरी हो जाती है, भगवान की कृपा मिलती है। लेकिन देखने में ये बात आती है कि सोमवार का व्रत रखकर महिलाओं से और पुरुषों से कई गलतियां हो जाती हैं। उसमें से कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जिन्हें भगवान अपने आप क्षमा कर देते हैं, भगवान उसका कुछ भी बुरा नहीं मानते हैं। उन साधारण गलतियों को करने से सोमवार का व्रत भंग नहीं होता, लेकिन कुछ गलतियां ऐसी होती हैं जिनके लिए कुछ ना कुछ पश्चाताप करना जरूरी होता है, ताकि उस पश्चाताप के करने से हमारा सोमवार का व्रत भंग नहीं हो। लेकिन आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि 5 चीजें ऐसी हैं, अगर हम सोमवार के व्रत के दिन करते हैं तो हमारा सोमवार का व्रत उसी समय भंग हो जाएगा, व्रत टूट जाएगा और व्रत भंग का दोष भी लगता है, पाप लगता है। तो वो 5 काम ऐसे कौन से हैं जिन्हें सोमवार के व्रत के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। अगर वो 5 काम में से एक काम भी किसी का हो जाता है तो उसी समय सोमवार का व्रत भंग हो जाता है। इन 5 कामों में से किसी भी काम के करने पर सोमवार का व्रत उसी समय भंग हो जाता है, टूट जाता है, पाप का फल मिलता है। बाद में हम आपको वैसे ये बता देंगे कि ऐसे कौन से 3 उपाय करने हैं कि जिससे हमें इन बुरे कामों के करने के बाद भी पाप का फल ना मिले। व्रत तो आपका टूट जाएगा लेकिन आपको आपके पाप कर्म का फल नहीं मिले। इसके लिए जो 3 उपाय हैं वो भी आपको बता देंगे। तो पहले हम आपको बता रहे हैं कि वो 5 काम कौन से हैं जिन्हें करने से सोमवार का व्रत उसी क्षण भंग हो जाता है। तो पहली बात है, सोमवार के व्रत के दिन अगर आपने भूल से भी प्याज और लहसुन वाली कोई भी चीज खा ली तो आपका व्रत उसी समय टूट जाएगा, व्रत भंग हो जाएगा, आपको आपके व्रत का कोई भी फल नहीं मिलेगा। आपने सोमवार का व्रत रखकर प्याज और लहसुन वाला कुछ भी खा लिया है, आपका व्रत टूट जाएगा और व्रत भंग का दोष आपको लगेगा। ये बात आप याद रखें। हालांकि इस वीडियो के अंत में हम आपको ये भी बता देंगे कि व्रत भंग के दोष से बचने का कौन सा उपाय है, लेकिन व्रत तो आपका टूट ही जाएगा। इसलिए सोमवार के व्रत में प्याज और लहसुन वाली कोई भी चीज भूल कर भी मत खाएं। दूसरी बात, सोमवार का व्रत रखकर किसी का भी कुछ भी झूठा नहीं खाना चाहिए, किसी का कुछ भी झूठा नहीं पीना चाहिए। सोमवार के व्रत को रखकर आपने किसी का कुछ झूठा खा लिया या किसी का झूठा पी लिया तो उसी समय आपका व्रत टूट जाएगा, व्रत भंग हो जाएगा, आपको आपके व्रत का कोई भी फल नहीं मिलेगा। तीसरी बात, सोमवार का व्रत रखकर अगर कोई नॉन वेज खाता है, मांस मीट खाता है या अंडा खाता है, गलती से खा लेता है, चाहे जानबूझकर खाता है, उसका व्रत उसी समय भंग हो जाएगा, व्रत टूट जाएगा, व्रत का कोई फल नहीं मिलेगा, बल्कि आपको पाप लगेगा, क्योंकि आपने सोमवार का व्रत रखकर नॉन वेज खाया है, मांस आदि या अंडा खाया है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसी गलती भी कोई करता है। जी हाँ, ऐसी गलतियां लोग करते हैं, क्योंकि हमें फ़ोन पर लोग बताते हैं कि हमने गलती से ये सब कुछ खा लिया है, अब इसका क्या उपाय है। तो सोमवार का व्रत रखकर अगर आप ऐसी चीज़ें खाते हैं तो आपका व्रत उसी समय टूट जाएगा, आपको पाप लगेगा। चौथी बात, सोमवार का व्रत रखकर अगर कोई भूल से या जानबूझकर भी ड्रिंक कर लेता है, शराब या बियर पीता है या बीड़ी सिगरेट पीता है या तंबाकू वाली किसी चीज़ को खाता है, तो उसी समय व्रत टूट जाता है, पाप लगता है। जी हाँ, लोग ऐसी गलतियां भी करते हैं। कोई ऐसी गलती करता है तो उसी समय उसका व्रत भंग हो जाएगा, व्रत टूट जाएगा और उसको व्रत भंग का दोष लगेगा ही लगेगा, उसको पाप लगेगा ही लगेगा। अब पांचवी विशेष बात, सोमवार का व्रत रखकर कोई भी स्त्री या पुरुष अगर आपस में शारीरिक संबंध बनाते हैं, सेक्स करते हैं, जी हाँ, ये पाप कर्म करते हैं, तो उसी क्षण उनका सोमवार का व्रत टूट जाएगा, उनको पाप लगेगा, उन्हें व्रत भंग का दोष भी लगेगा ही लगेगा। चाहे पति पत्नी आपस में ऐसे संबंध बनाएं, चाहे किसी और से ऐसे संबंध बनाएं, उसी समय व्रत टूट जाएगा, व्रत भंग का दोष लगेगा ही लगेगा, उनको उनके पाप कर्म का फल अवश्य मिलेगा ही मिलेगा। तो सोमवार के व्रत के दिन लोग ऐसे पांच पाप करते हैं, गलतियां करते हैं, क्योंकि हमें फोन करते हैं लोग कि हमसे ऐसी गलती जाने अनजाने में हो गई है, हम क्या करें। तो उनको तो हम फोन करके सब कुछ समझा देते हैं, लेकिन अगर आप ये पांच काम भूल से भी कर लेते हैं, गलती से कर लेते हैं या जानबूझकर करते हैं, तो आपका व्रत उसी क्षण टूट जाएगा, आपके व्रत का आपको कोई भी फल नहीं मिलेगा। लेकिन आपको बुरा फल ना मिले, आपको पाप ना लगे, आपने ये पांच काम कर लिए, आपको पाप ना लगे, इसके लिए हम यहाँ पर आपको तीन उपाय बता रहे हैं। अगर आपने ये पांच कामों में से कोई भी बुरा काम कर लिया है, सोमवार का व्रत रखकर आपने इनमें से कोई भी बुरा काम कर लिया है, तो आप ये तीन उपाय करेंगे तो आपको व्रत भंग का दोष नहीं लगेगा, आपको पाप नहीं लगेगा, लेकिन व्रत का फल आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, व्रत तो आपका टूट ही गया है। तो आपने तीन उपाय कौन से करने हैं? पहला उपाय, सबसे पहले तो आप भगवान से क्षमा मांग लीजिए कि आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। तो आपने पहला उपाय क्या करना है, आपने अपने घर में ही एक जगह पर बैठकर एक घंटा ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना है। आप एक जगह पर बैठकर या अपने घर में इधर-उधर घूमते हुए भी ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, लेकिन एक घंटा आपको जाप अवश्य करना ही होगा। दूसरा उपाय, आपने जिस दिन ये गलती की है, सोमवार का व्रत रखकर जिस दिन आपने ये गलतियां की हैं, उस दिन श्री शिव महापुराण के किसी भी अध्याय का पाठ आपने करना है या उससे सुनना है। जिस दिन आपने ये गलती की है उस दिन दूसरे उपाय के रूप में आपने ये करना है। तीसरा उपाय, जिस दिन आपसे गलती हुई है, सोमवार का व्रत रखकर जिस दिन आपने इनमें से कोई भी पाप कर्म किया है, उस दिन सायंकाल में अपने घर के मंदिर में भगवान शिव के सामने एक दीपक जला दीजिए। भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, इस बार तो गलती हो गई, लेकिन आगे से कभी भूल कर भी ऐसी गलती नहीं होगी। कृपया मुझे व्रत भंग का दोष नहीं लगे, मुझे मेरे पाप कर्म का फल मत देना, क्योंकि मैं आपसे क्षमा मांग रहा हूँ, ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी। वास्तव में ऐसी गलतियां बहुत कम लोगों से होती हैं, फिर भी आपकी जानकारी के लिए हमने बताया है, क्योंकि हमें ऐसे ही फोन आते हैं, लोग ऐसी गलतियां कर लेते हैं। तो ऐसी गलतियों से हमेशा बचना चाहिए ताकि भविष्य में हमें कोई बुरा फल प्राप्त ना हो। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस विशेष वीडियो को आपने देखा, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की सोमवार व्रत की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय सोमवार व्रत की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।